स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Param गुरु में। और आज हम लोग चर्चा करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण video की, और ये video है विशेषकर board exam ki taiyari को लेकर। और इस video में जो है वो आपका class 12th की English की प्रिपरेशन से संबंध में है। इसमें, इस video में आपको अंठावन नंबर की टोटल फुल फ्लैश तैयारी का ये video है, यानी अंठावन नंबर की आपकी फुल फ्लैश इसमें तैयारी होती है। बहुत सारी चीज़ें हैं, थंबनेल में आपको स्पष्ट हो गया होगा, ठीक। तो ये प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत, NCERT सिलेबस के अंतर्गत, जहाँ जहाँ जिन जिन बोर्ड में NCERT सिलेबस लागू है उसके लिए, उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और इवन 11th के स्टूडेंट्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है। 12th के, विशेषकर 12th वालों के लिए है, लेकिन 11th वालों के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो सेट नंबर ए वन से लिया गया है ये पूरा। और चलिए अब शुरू करते हैं, ज़्यादा समय ना लेते हुए, क्योंकि पूरी प्रैक्टिस इसमें काफ़ी आपका बहुत सारा मटेरियल है और बहुत मज़ा आएगा आपको इस video में लास्ट तक। और यदि video अच्छा लगता है तो video को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। अब जो इसके अंतर्गत, हालांकि जैसे कि आप जानते हैं 100 नंबर का पेपर आता है, उसमें सेक्शन वाइज डिवाइड होता है। तो पहला सेक्शन जो है वो रीडिंग सेक्शन के अंतर्गत, आप लोग जैसे कि जानते हैं 4 सेक्शन में board exam 12th का एग्जाम डिवाइडेड है। और उस 4 सेक्शन में जो पहला सेक्शन होता है वो रीडिंग सेक्शन होता है, मीन्स टू से आपका अनसीन पैसेज, ठीक। तो शुरू करते हैं। मैं चेतन प्रताप एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Param गुरु में। और चलिए शुरू करते हैं। Read the passage carefully and answer the following questions. पहले पैसेज को पढ़ते हैं। You are living in an age when there are great opportunities for women in social work, public life and administration. कि आप, you are living in an age, कि आप एक ऐसे एज, युग में जी रहे हैं, व्हेन, जब, there are great opportunities for women in social work, कि जहाँ स्त्रियों के लिए सोशल वर्क में यानी सामाजिक कार्यों में, पब्लिक लाइफ में यानी सामूहिक जीवन में और लौकिक जीवन बोल सकते हैं, एंड एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है प्रबंधन, कि इन सब में स्त्रियों के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है वर्तमान में, जिस समय में हम जी रहे उस समय। Society requires women of discipline mind and restrained manners, कि समाज को ज़रूरत होती ज़रूरत होती है अर्थात रिक्वायरमेंट होती है विमेन ऑफ डिसिप्लिन माइंड, उन स्त्रियों की जिनके पास डिसिप्लिन्ड माइंड है, नियंत्रित मन है, एंड रिस्ट्रेन्ड मैनर, और जिनके तौर तरीके व्यवहार बड़ा नियंत्रित व्यवहार है।
तो ऐसी स्त्रियों की समाज को ज़रूरत है। Whatever line of work you undertake, अब चाहे काम कोई भी हो जिसको आप अंडरटेक करें, you should bring to it an honest discipline mind. तो इसमें आपको ब्रिंग टू इट माने इसमें लगाना चाहिए, जिस कार्य को आप ले रहे हैं हाथ में उस कार्य में आपको लगाना चाहिए। क्या लगाना चाहिए? एन ऑनेस्ट डिसिप्लिन माइंड, एक ईमानदार और नियंत्रित मन, अनुशासित मन, disciplined mind. You will then succeed and have the joy of your work. तब आप सफल होंगे और आपको अपने काम का आनंद आएगा। Have the joy of your work. Actually in our country, हालांकि हमारे देश में education so far as girls education is concern, कि शिक्षा जहाँ तक कि गर्ल्स एजुकेशन का सवाल है, इज नॉट वाइड स्प्रेड, कि जो शिक्षा है वो ज़्यादा वाइड स्प्रेड नहीं है, अर्थात विस्तृत नहीं है, फैली हुई शिक्षा नहीं है। यानी हमारे देश में जो शिक्षा है और जहाँ तक कि गर्ल्स एजुकेशन का सवाल है, स्त्रियों की शिक्षा का सवाल है, कंसर्न माने होता है संबंध होना, उनका संबंध है, is not wide spread enough, कि पर्याप्त मात्रा में वाइड स्प्रेड नहीं है वो, अर्थात ज़्यादा नहीं फैली। So every institution which contributes to the education of girls is worthy of recognition and encouragement. इसलिए वो प्रत्येक संस्थान जो एवरी, इसलिए वो प्रत्येक संस्थान जो स्त्रियों की शिक्षा में योगदान देता है, कंट्रीब्यूट करता है, इज वर्दी ऑफ रिकॉग्निशन, वो पहचान के योग्य है, मान्यता के योग्य है, रिकॉग्निशन के योग्य है और एनकरेजमेंट के योग्य है। यानी ऐसे संस्थान जो स्त्रियों की शिक्षा में योगदान देते हैं उनको एक मान्यता जी-, दी जानी चाहिए और उनका प्रोत्साहन होना चाहिए, एनकरेजमेंट होना चाहिए। इसके बाद but I am conscious that, लेकिन मैं चिंतित हूँ कि मैं इसके प्रति सचेत हूँ, कॉन्शियस हूँ, दैट कि the kind of education that is imparted, कि जो शिक्षा का प्रकार, काइंड माने होता है प्रकार, यानी जिस प्रकार की शिक्षा दैट इज इम्पार्टेड, इम्पार्टेड माने होता है विदित कराना, जानकारी देना, जानकारी देना, must not only be broad, जिस शिक्षा को दिया जा रहा है वो मस्ट नॉट ओनली ब्रॉड, कि केवल वो ब्रॉड ना हो, अर्थात मात्र चौड़ी शिक्षा ना हो, केवल किताबों की संख्या ज़्यादा ना हो, but should also be deep, लेकिन वो शिक्षा गहरी हो। We are lacking in depth, और हमें जो डेप्थ है, जो गहराई है, उसी की कमी है। We may become learned and skilled, कि हम विद्वान हो सकते हैं, लर्नड हो सकते हैं एंड स्किल्ड हो सकते हैं और योग्य हो सकते हैं, but if we do not have some kind of purpose in our lives, कि अगर हमारे पास हमारे जीवन में विशेष प्रकार का उद्देश्य नहीं है, तो our life themselves become blind, blundering and bitter, तो हमारा जीवन खुद ही अपने आप में क्या हो जाएगा, ब्लाइंड हो जाएगा, माने अंधेरे से भर जाएगा, ब्लंडरिंग भूल सिद्ध होगा और एक बिटर कड़वाहट से भर जाएगा। कहने का मतलब कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो हमें सम काइंड ऑफ पर्पज दे हमारे जीवन में, है ना, यानी हमारे जीवन में कुछ हमारा विशेष उद्देश्य होना चाहिए जीवन का, तभी वो शिक्षा सार्थक होती है।
अन्यथा हमारा जो जीवन होता है वो क्या हो जाता है, ब्लाइंड, ब्लंडरिंग एंड बिटर हो जाता है। अब इसके अंतर्गत क्वेश्चंस हैं, जिन क्वेश्चंस को मैंने लिखा भी है ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो सके। अब जो पहला क्वेश्चन है इसके अंतर्गत उसको अपन लोग समझते हैं। अब पहला क्वेश्चन है उसको समझिए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, what opportunities are given in the, what opportunities are being given to the women in our country in the present time, कि वर्तमान समय में कि स्त्रियों को कौन सी जो सुविधाएँ हैं वो दी जा रही वर्तमान समय में। तो सोशल वर्क में, पब्लिक लाइफ में, एडमिनिस्ट्रेशन में दी जा रही है ना। तो इसी का आंसर है, आगे देखिए इसी का आंसर है आगे। तो इसका पहले का आंसर है great opportunities for women in social work, public life and administration are being given in the present time. कि ग्रेट अपॉर्चुनिटीज, बड़े अवसर फॉर वुमेन, स्त्रियों के लिए, in social work, social work में, पब्लिक लाइफ में एंड एडमिनिस्ट्रेशन में आर बीइंग गिवन, दिए जा रहे हैं इन द प्रेजेंट टाइम, वर्तमान में। अब इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है इसका, what is mean of the phrase blundering, blind, blundering, bitter. इस फ्रेज का मतलब क्या है, ब्लाइंड, ब्लंडरिंग और बिटर का। तो पैसेज के हिसाब से इसका मतलब है, आगे देखते हैं। इसका आंसर है if we do not have some purpose in life, कि अगर हमारे जीवन में कुछ पर्पज नहीं होता, उद्देश्य नहीं होता है, तो then our life becomes blind, तब हमारा जीवन अंधेरे से भर जाता है, ब्लंडरिंग से भर जाता है और बिटरनेस से भर जाता है, कड़वाहट से भर जाता है। इसी का हम ऐसे भी कह सकते हैं, ब्लाइंड मीन्स फुल, इसका अगर हम पूरे का अलग से अर्थ लिखना चाहें तो इस आंसर को हम ऐसे भी दे सकते हैं, blind, blundering and bitter, bitter means the life full of darkness comma error and sadness, ऐसे भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद तीसरा इसका क्वेश्चन है, तीसरे क्वेश्चन की ओर आते हैं, सी नंबर का question, what type of education does the writer recommend for us in this way, in this essay, कि इस ऐसे में किस प्रकार की शिक्षा को लेखक रिकमेंड करता है, उसका रिकमेंड करने का अर्थ होता है उसका, उसकी सिफारिश करना। तो किस प्रकार की शिक्षा की लेखक यहाँ सिफारिश करता है, तो समझते हैं जरा। तो द राइटर रिकमेंड्स अस, राइटर हमें सिफारिश करता है, the education which should not only be broad, कि वो शिक्षा जो दी जा रही है वो केवल ब्रॉड ना हो, चौड़ी ना हो, बट ऑल्सो बी डीप, लेकिन गहरी हो, and it must provide us a definite purpose of life, और ये हमें हमारे जीवन के एक डेफिनेट पर्पज प्रोवाइड करे, एक विशेष उद्देश्य प्रोवाइड करे, निश्चित उद्देश्य। अब इसके बाद और आते हैं क्वेश्चन, तो इसमें कह रहा है what is the word same in the in meaning in the given passage. Limited का मतलब क्या है और परवेडेड माने व्याप्त का मतलब क्या है, इस पैसेज में इनका सेम मीनिंग अपन को बताना है। अब सेम मीनिंग बताने का अर्थ ये है, यहाँ सेम मीनिंग बताने का अर्थ ये है कि इसमें अपन को सेम मीनिंग बताना है, यानी synonym बताना है। तो समझिए जरा कैसे अपन लोग बताएंगे इसको।
हाँ, वहाँ लिमिटेड का है रिस्ट्रेंड, और परवेडेड का मतलब होता है व्याप्त, यानी स्प्रेड हो जाएगा। अब फिर इसके बाद अपन को बताना है, ऑपोजिट बताना है। अगले क्वेश्चन में ऑपोजिट पूछा है, what is the word opposite in the meaning given in the passage. Unworthy का अपोजिट क्या होता है? तो वर्दी माने होता है योग्य, और अनवर्दी है ना, और अनवर्दी माने अयोग्य, तो अनवर्दी माने अयोग्य हो गया। तो अयोग्य का उल्टा क्या होगा? स्किल्ड होगा, जो पैसेज में दिया गया है, ध्यान देना। इसके बाद है अगला क्वेश्चन है कि इसका अगला क्वेश्चन है what is the subject about which the writer is speaking to, कि किस विषय के बारे में लेखक बात कर रहा है, अर्थात यहाँ टाइटल की बात की जा रही है, किस टाइटल के बारे में बात कर रहा है। तो इसमें जो टाइटल है वो है आपका, इसमें जो टाइटल है द पर्पज ऑफ एजुकेशन, शिक्षा का उद्देश्य। इसके बाद हालाँकि एक क्वेश्चन और है वो मिस हो गया है, इसी के अंतर्गत था, इसमें मैंने लिखा नहीं है, डी नंबर, हालाँकि डी नंबर को मैं छोड़ दिया हूँ, आगे पीछे कर दिया। तो डी नंबर है what type of women does the society need today, कि किस प्रकार की स्त्रियों की समाज में ज़रूरत है आज, किस प्रकार की स्त्रियों की ज़रूरत है। तो the the society need the women of disciplined mind and restrained manner, कि समाज को ज़रूरत है उन स्त्रियों की जो डिसिप्लिन्ड माइंड है और रिस्ट्रेंड मैनर है, कि जिनका माइंड बड़ा डिसिप्लिन्ड है, एकाग्र है और रिस्ट्रेंड मैनर है, अर्थात तौर तरीके उसके सही हैं, ठीक, डिसिप्लिन में अनुशासित माने। अब इसके बाद अनसीन के बाद चलते हैं अपन लोग, एक बहुत बेहतरीन article लिया है मैंने इसमें, जो article इतना मोस्ट है, बहुत मोस्ट है, और article का टाइटल है the state of education today, और article 10 नंबर का पेपर में आता है, ठीक। और article में आप जानते हो कि हेडिंग नहीं लिखी जाती, विदाउट हेडिंग होता है। तो समझिए the state of education today, कि वर्तमान में शिक्षा की क्या स्थिति है। तो education is a key to get success in every field of life, कि एजुकेशन वो जी वो चाबी होता है सफलता पाने की जीवन के किसी भी क्षेत्र में। कि शिक्षा जो है वो जीवन के किसी भी क्षेत्र में सफलता पाने की चाबी होती है, इवन प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल। अब चाहे वो क्षेत्र प्रोफेशनल हो, व्यवसायिक हो या बिना व्यवसायिक हो, नॉन प्रोफेशनल हो, इन एवरी वे, हर तरीके से। Education is important for everyone. Education जो होती है वो सभी के लिए इंपॉर्टेंट होती है, इररिस्पेक्टिव ऑफ एज, कास्ट और रिलीजन। अब इररिस्पेक्टिव यानी बिना ध्यान दिए, ना तो एज का कोई उसमें मैटर रखता है, ना कास्ट का, धर्म का, और ना ही रिलीजन। कास्ट माने जाति और रिलीजन माने धर्म, जाति धर्म उम्र, कोई इसमें बाधा नहीं है। It makes us perfect in every way, कि जो शिक्षा होती है वो हमें हर तरीके से परफेक्ट करती है, in every aspect of life, जीवन के हर पहलू में।
It makes us healthy and wealthy, कि शिक्षा जो होती है वो हमें हेल्दी बनाती है और वेल्दी बनाती है। विदाउट एजुकेशन, बिना शिक्षा के, one is not more than an animal, कि व्यक्ति, वन माने होता है व्यक्ति, is not more than an animal, कि शिक्षा के अभाव में व्यक्ति एक जानवर से ज़्यादा कुछ भी नहीं है। It enables us to know more and more about world and society, कि शिक्षा में एनेबल कराती है, योग्य बनाती है इस बात के लिए, to know more and more about world and society, कि हम संसार और समाज के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानें। It can make us a real human, कि ये हमें एक वास्तविक मनुष्य बना सकती है, रियल ह्यूमन बना सकती है। इन दिस मॉडर्न एरा, अब वर्तमान की एरा में अर्थात युग में, education is not is more giving knowledge, कि जो शिक्षा है वो ज़्यादातर नॉलेज दे रही और टीचिंग या सिखा रही अ चाइल्ड, एक बच्चे को, to know more about society, कि वो केवल समाज के बारे में ज़्यादा जाने, ये सिखा रही शिक्षा। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश, it has been converted into a business in almost every institution, कि जो शिक्षा है has been converted into a business, वो एक बिजनेस में बदल चुकी है, कन्वर्ट हो चुकी है। इन ऑलमोस्ट एवरी इंस्टीट्यूशन, लगभग हर एक संस्थाओं में, हर एक संस्था में शिक्षा एक बिजनेस हो चुकी है। तो सच इंस्टीट्यूशन, ऐसे institution charge a huge amount of amount in return for the facilities, कि ऐसी जो इंस्टीट्यूट होते हैं वे ह्यूज अमाउंट, एक बड़ी मात्रा, ह्यूज अमाउंट माने होती है बड़ी रकम, बड़ी रकम को चार्ज करते हैं, माने पैसा लेते हैं बड़ी रकम, in return for the facilities, in return माने बदले में, फैसिलिटीज़ के बदले में, कौन कौन सी फैसिलिटीज़ दे प्रोवाइड, जो वो उपलब्ध कराते हैं। In some of the best educational institution of the world, कि संसार के जो बेस्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है यानी शिक्षा संबंधी संस्थान है, इंस्टीट्यूशन है, उनमें क्या होता है, donations are taken in return for the facilities, in return for the facilities, कि फैसिलिटीज़ के बदले में डोनेशंस ली जाते हैं, दान लिया जाता है, चंदा लिया जाता है, पैसा वसूला जाता है, समझ गए। इन शॉर्ट, अगर शॉर्ट में कहा जाए तो एजुकेशन हैज़ बिकम कमर्शियलाइज्ड, कि जो शिक्षा है वो कमर्शियलाइज्ड हो चुकी है। Advertisement made by the schools, colleges, coaching etcetera, अब जो भी एडवर्टाइजमेंट किया जाता है, प्रचार किया जाता है स्कूल, कॉलेज और कोचिंग के द्वारा, are methods of getting more and more customers in the form of students, कि वो एक तरीके होते हैं, मेथड्स होते हैं advertisement of getting more and more customers in the form of student, कि स्टूडेंट के रूप में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को प्राप्त करना कहलाता है वो, यानी ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आए स्टूडेंट के रूप में एडवर्टाइजमेंट के थ्रू। एजुकेशन Education is a crucial component for shaping a person for citizenship in society. कि एजुकेशन जो होता है वो एक क्रूशियल कंपोनेंट होता है, एक विशेष उपकरण होता है फॉर शेपिंग अ पर्सन, कि एक व्यक्ति को शेपिंग कर दे, उसका आकार ढाल दे, किस चीज़ में, फॉर सिटीजनशिप इन सोसाइटी, कि एक नागरिक उसको बना दे समाज में, and become a contributing member to it, और समाज के एक योगदान देने वाला एक मेंबर बना दे। शिक्षा वो कंपोनेंट है जो ऐसा करती है। द एजुकेशन शुड बी इम्प्रूव्ड, कि जो शिक्षा होनी चाहिए वो विकसित होनी चाहिए। And also it its meaning should be improved, और इसका शिक्षा भी इम्प्रूव होना चाहिए, उसको उसमें भी सुधार होना चाहिए, और इसके अर्थ को भी बदला जाना चाहिए कि इसका अर्थ जो है केवल व्यवसाय है ऐसा नहीं होना चाहिए। It should be directed to give quality knowledge to the youth to develop the world. अब इट शुड बी डायरेक्टेड, ये निर्देशित होना चाहिए टू गिव क्वालिटी नॉलेज, कि क्वालिटी नॉलेज दी जाए टू द यूथ, युवाओं को, टू डेवलप द वर्ल्ड, ताकि वे संसार को विकसित कर सकें। अकॉर्डिंग टू 2011, कि 2011 की, अ, सेंसस के हिसाब से, मतगणना के हिसाब से, लिटरेसी रेस रेट ऑफ 100% और around has been achieved by only a couple of states in India. कि भारत में जो लिटरेसी रेट है, साक्षरता का जो दर है 100% का या उसके आसपास, हैज बीन अचीव्ड, वो प्राप्त किया गया by only a couple of states, कि कुछ ही राज्यों के द्वारा 100% साक्षरता, साक्षरता का मतलब होता है कि शिक्षा की द-, ए, शिक्षा है ना, वो की गई, मतलब 100% या उसके आसपास शिक्षा प्राप्त की गई कुछ राज्यों के द्वारा, माने इस लक्ष्य को कुछ राज्यों ने पूरा किया। इलिटरेसी माने निरक्षरता is found mostly among the old and the deprived section of the society. अब जो इलिटरेसी निरक्षरता वो ज़्यादातर पाई जाती है कहाँ, the old and the deprived section of the society, कि बूढ़ों के बीच और जो deprived section of the society, समाज का जो डेप्राइव्ड सेक्शन होता है, वंचित तबका होता है, उसके बीच ये निरक्षरता पाई जाती है। दस इस प्रकार it is needed to be reach, to be reached every corner of the country, इसलिए ये ज़रूरत है, यहाँ टू बी नहीं होगा, टू री, टू रीच होना चाहिए। It is needed to reach only, to reach every corner of the country, यानी ज़रूरत है कि शिक्षा स-, स-, देश के हर कोने में पहुंचे।
तो अब आपको एक लेटर लिखना है और लेटर है write a write a complaint letter, एक शिकायती पत्र है to the health officer of your town, कि आपको अपने कस्बे के हेल्थ ऑफिसर को एक पत्र लिखना है, drawing his attention toward the problem of insanitary, कि इनसैनिटरी जो अस्वास्थ्यकर जो समस्याएँ हैं उनके तरफ उसका ध्यान आकर्षित करना है, because of the carelessness of the sweepers and concern employees, कि जो स्वीपर्स हैं और कंसर्न एम्प्लॉयज़ हैं उनकी लापरवाही के कारण, केयरलेसनेस के कारण जो अस्वास्थ्यकर समस्याएँ हैं यानी स्वास्थ्य संबंधी जो भी समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं उसके संबंध में पत्र लिखना है। तो समझिए जरा पत्र अपन लोग कैसे लिखेंगे। सबसे पहले तो आप अपना उसमें पता देते हैं, जैसे मैंने लिया हुआ है पूरा लेटर, समझिए उसको कैसे। सबसे पहले आप अपना पता जो भेज रहा है उसका पता, जैसे 12 अकबर रोड इलाहाबाद, ठीक। फिर इसके बाद नीचे डेट इलेवेंथ मार्च जो भी हो वो डेट दे दी। इसके बाद जिसको भेज रहे, किसको भेज रहे, रिसीवर कौन है, द हेल्थ ऑफिसर, वो हो गया the health officer Mahoba UP. अब सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट फिर लिखते हैं subject insanitary condition of our town, कि हमारे कस्बे की जो इनसैनिटरी कंडीशन है उसके बारे में। अब है रिस्पेक्टेड सर, फिर सैल्यूटेशन देते हैं बड़े आदरपूर्वक उनको कहेंगे respected sir, I would like to draw your attention, ठीक, आई वुड लाइक मैं चाहूँगा, टू ड्रॉ योर अटेंशन मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा, towards the insanitary condition of our town, कि हमारे टाउन की जो इनसैनिटरी कंडीशन है उसके प्रति मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा, due to the negligence of the concern authorities, कि यहाँ कंसर्न अथॉरिटीज़ अर्थात संबंधित अधिकारियों की लापरवाही के कारण the people of our town are facing many problems, कि जो हमारे गांव, हमारे टाउन कस्बे के जो लोग हैं बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। पहले अपन समस्या पूरी इस तरीके से बताते हैं, फिर आगे डेस्पाइट मैनी रिक्वेस्ट, बहुत सारी रिक्वेस्ट के बावजूद सीवर्स ऑफ द टाउन, जो टाउन के सीवर्स हैं, नाले हैं, हैव नॉट बीन क्लीन, उनको क्लीन नहीं किया गया है for a very long time, बहुत लंबे समय से उनको क्लीन नहीं किया गया, अर्थात भी क्या है कि उन, उनसे क्या हो रहा है, बदबू वगैरह आ रही है। मतलब कहने का मतलब ये है कि उनको क्लीन नहीं किया गया है, जिसके कारण क्या हो रहा है, सारा प्रॉब्लम हो रही है। मतलब ये चीज़ पहले अपन को बता देनी होती है। आगे देखो, आगे है फॉर अ लॉन्ग टाइम, बहुत लंबे समय से क्लीन नहीं किया गया। Now they are the breeding ground, breeding ground माने होता है जन्म स्थान, फॉर मॉस्किटोज एंड रोडेंट्स। अब ये जन्म स्थान बन गए हैं किनका, मच्छरों के और रोडेंट्स। रोडेंट्स का अर्थ होता है चूहे, मूसक, समझ गए, रोडेंट का मतलब होता है चूहे वगैरह।
समझ गए। फिर आगे देखो, they might spread many disease, और वे बहुत सारी बीमारियाँ फैला सकते हैं। If the situation is not checked, कि अगर सिचुएशन को चेक ना किया गया, रोका ना गया, तो द प्रॉब्लम मे बी वर्स, कि जो प्रॉब्लम है वो वर्स हो सकती है, ख़राब हो सकती हैं, ये समस्याएँ और ज़्यादा बुरी स्थिति में जा सकती हैं। तो please take some necessary actions on this matter, कि कृपया करके इस मैटर पर कुछ एक्शंस लें। Yours faithfully X Y Z, यहाँ नाम डाल देते हैं। तो इस तरीके से ये जो लेटर हो गया, लास्ट में प्लीज लगा के ये जरूर बोला। अब मैं यहाँ एक चीज़ और आप दे सकते थे, मैटर के बाद पैरा चेंज करके जहाँ मैंने योर फेथफुली लिखा, आप चाहें इधर तो थैंकिंग यू भी लिख सकते हैं पहले, फिर इसके बाद नीचे से अगली लाइन से लिख सकते हैं योर्स फेथफुली, ठीक, इस तरीके से भी कर सकते हैं। आगे देखिए, अब इसके बाद है, मैंने यहाँ बुक, vocabulary ली हुई है तो उसको समझते हैं। Choose the correct option to answer the following expression. पहला आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, one who looks at the bright side of life, कि वह जो जीवन के ब्राइट साइड ऑफ लाइफ, जीवन के चमकीले पक्ष को देखता है, अर्थात सुंदर पक्ष को देखता है, ठीक, वो क्या कहलाता है, ऑप्टिमिस्ट कहलाता है, वो आशावादी उसको बोलते हैं। फेटलिस्ट माने होता है भाग्यवादी, पेसिमिस्ट माने होता है निराशावादी, अपॉर्चुनिस्ट, अपॉर्चुनिस्ट का मतलब होता है अवसरवादी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्टिमिस्ट, आशावादी। अब इसके बाद है brother kills his sister suspecting at her relation with someone, कि एक भाई अपनी बहन को मार देता है इस संदेह में, सस्पेक्ट में, at her relation with someone, कि उसका किसी से संबंध है। तो एक भाई का बहन को किसी से संबंध होने के संदेह में मारना क्या कहलाता है, सोरोरिसाइड कहलाता है, माने बहन की हत्या। मैट्रीसाइड मातृ हत्या होती है, सुसाइड आत्महत्या होती है, होमिसाइड नर हत्या, हत्या होती है। तो सही ऑप्शन है ए नंबर। फिर इसके बाद select the right meaning of the following idiomatic phrase. अब इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, तो पहला है अ लेम एक्सक्यूज, माने होता है झूठा बहाना, तो हो-, इसका हो जाएगा अ फॉल्स प्रीटेंस, एक दिखावा माने बहाना। फॉल्स शो नहीं होगा, बैड थिंग बुरी चीज, यूजलेस टॉक्स ये भी नहीं होगा। तो सही आंसर है अ फॉल्स प्रीटेंस। इसके बाद है अ रेनी डे, वर्षा को दिन, दिनों के लिए, अर्थात बुरे दिनों के लिए। तो a miserable day, a rest day, a good day, auspicious chance, ये सब कुछ नहीं होगा, अ माइजरेबल डे होगा। आगे देखो, यहाँ स्पेलिंग गलत लिखी है माइजरेबल की, छापे खाने की गलती है ये, एम आई एस ई होना चाहिए, ठीक है। synonym बताना है अब आपको। कन्फेस माने होता है स्वीकार करना, तो एडमिट स्वीकार करना, डिनाई मना करना, रिजेक्ट मना करना, बैन माने रोक देना। तो सही इसका आंसर क्या होगा, synonym एंड एडमिट। कन्फ्लिक्ट का मतलब होता है संघर्ष, तो क्लैश माने झड़प या संघर्ष, पैक्ट माने समझौता, फ्रेंडशिप माने मित्रता, हाइड माने छिपाना। तो सही इसका आंसर क्या होगा, क्लैश। कन्फ्लिक्ट का synonym क्लैश होगा। अब इसमें एक सेंटेंस दिया है, either of the two boys were present in class, कि दो में से कोई बच्चा उपस्थित था, दो में से कोई एक बच्चा उपस्थित था। तो समझना गौर से, यहाँ वर लगा है, इसमें पूछ रहा है which word in this sentence is an error, कि इस सेंटेंस में कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें गलती है। तो इसमें सही अर्थ मैं कहूँ तो जब भी आइदर से सेंटेंस शुरू होता है तो हेल्पिंग वर्ब हमेशा सिंगुलर होती है, तो वर ना होके यहाँ वाज यूज होगा, ठीक है। तो कायदे से सही कहा जाए तो आंसर जो होगा आपका ए नंबर का सही होगा और वर की जगह वाज होगा, ठीक है। द antonym बताना है अपन को। अब एडवर्सिटी माने होता है मुसीबत, तो उसका antonym होता है प्रॉस्पेरिटी, समृद्धि। मिसफॉर्च्यून माने आपदा होती है, डिजास्टर आपदा होती है, क्राइसिस भी एक मुसीबत है। तो ये सब आगे पीछे के तो हो गए synonym, इसका जो antonym हुआ वो हो गया आपका अपोजिट क्या, प्रॉस्पेरिटी। सिविलाइज्ड, अगला है सिविलाइज्ड माने सभ्य, तो इसका ऑपोजिट होगा अनसिविलाइज्ड। जेंटल माने सभ्य होता है, माइल्ड माने होता है नम्र या विनम्र, हम्बल माने भी विनम्र होता है। तो कायदे से इसका सही हो जाएगा ए नंबर पहला। इसके बाद देखो, इसके बाद है अब आपका होमोफोन से, तो इन दोनों कैरियर का मतलब समझ लीजिए। C A double C A R double E R, इस कैरियर का मतलब होता है जीविका, लिवलीहुड, ठीक। और इस कैरियर का मतलब होता है वाहक, जैसे साइकिल का कैरियर होता है वो कैरियर। और सेल, सेल माने होता है S A L E, sale माने होता है बिक्री, और सेल, सेल माने होता है नाव चलाना, सेल करना, ठीक, समझ गए। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब आपका है Translation, एक स्टोरी है जो हिंदी से English ट्रांसलेट करनी है आपको, पाँच नंबर की आती पेपर में। पहला है इसका, आशा के बिना जीवन क्या है, असंभव है। आशा के बिना जीवन असंभव है। आशा के बिना, without hope life is impossible. यदि आशा ना होती तो मनुष्य का जीवन बड़ा बोझिल और दुखमय हो जाता। If there is no hope, अगर आशा ना होती, देयर से शुरू करते हैं जब कोई चीज़ कहीं पर मौजूद हो, if there is no hope तो म-, मनुष्य का जीवन, ह्यूमन, ह्यूमंस लाइफ बिकम्स हो जाती, क्या हो जाती, वेरी बर्डनसम, बहुत ज़्यादा बोझिल, एंड सॉरोफुल और दुखमय। विद्यार्थी साल भर कड़ा परिश्रम करते हैं केवल इसी आशा पर। विद्यार्थी साल भर कड़ा परिश्रम करते हैं तो स्टूडेंट वर्क, स्टूडेंट्स वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करते हैं, थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल, ओनली इन द होप, केवल इसी आशा में, दैट की दे विल सी, वे देखेंगे, क्या देखेंगे, वे सफलता का, सफलता का मुख देखेंगे, they will see the face of success. एक किसान घोर उष्णता और शीत का तनिक भी ध्यान नहीं करता। एक किसान, a farmer, a farmer does not, does not care a little, थोड़ा भी केयर नहीं करता।
Of extreme hot, extreme heat, अत्यधिक हीट की, एंड कोल्ड की और शीत की। हीट माने हो गई उष्णता और कोल्ड माने हो गई शीत, बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता। आगे देखें, इसी प्रकार व्यापारी लोग व्यापार में धन लगाते हैं। दस इस प्रकार, अब व्यापार में धन लगाने का मतलब होता है इन्वेस्ट करना। दस इस प्रकार comma the businessman invest money on trade, कि जो बिजनेसमैन होते हैं वो ट्रेड व्यवसाय में पैसा लगाते हैं, ओनली इन द होप, केवल इस आशा में, ताकि लगाते हैं, ताकि इस आशा का आश्रय लेकर, केवल इसी आशा का आश्रय लेकर, माने केवल इस आशा में लगाते हैं। व्यापारी लोग व्यापार में धन लगाते हैं ना, तो thus the businessman invest money on trade, trade माने होता है व्यापार, ओनली इन द होप, केवल इसी आशा में, यानी इसी आश्रय का, इसी आशा का आश्रय लेकर हो जाएगा इसका अर्थ, है ना, ताकि सो दैट उनका व्यापार उनके लिए लाभकारी सिद्ध हो, so that their business will be, अब हो या होगा, विल बी कर दें, लेकिन वैसे यहाँ सो दैट के बाद मे होता है, क्या होता है यूज मे, तो their business may be beneficial for them, उनके लिए लाभदारी, या may prove beneficial for them, उनके लिए लाभदारी, लाभकारी सिद्ध हो। तभी तो बुद्धिमान तथा महापुरुषों ने आशा को मानव रूपी जहाज का सिंबल कहा है, संबल कहा है। तभी तो बुद्धिमान तथा महापुरुषों ने, तो तभी तो देयरफॉर इसलिए बुद्धिमान और महापुरुषों ने, यानी the wise and great man have said, कह चुके हैं, किसको कह चुके हैं? द होप, आशा को। क्या कह चुके हैं? द होप, आशा को कह चुके हैं, दैट की it is the strength of human ship, ये मानव रूपी जहाज का स्ट्रेंथ है, संबल है, सहारा है। ठीक, आगे देखें, अब इसके बाद पोइट्री से स्टेंजा लिए हुए हैं मैंने, इनके आंसर को अपन लोग देखेंगे। ठीक है, पोइट्री से स्टेंजा है। पहला जो स्टेंजा है and yet for the children, ये लिया गया है आपका an elementary school classroom in a slum by Stephen Spender, इसके लेखक हैं स्टीफन स्पेंडर, यानी पोएट हैं। तो इसी, इसको पढ़ेंगे, फिर इसके क्वेश्चंस का आंसर देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, छः नंबर में पूछा जाता है। एंड एट तो भी फॉर दी चिल्ड्रन, इन बच्चों के लिए, दीज विंडोज, ये खिड़कियां, नॉट दिस मैप, ये मैप नहीं, देयर वर्ल्ड, उनका संसार है। ये खिड़कियां उनका संसार है, ये, ये मैप उनका संसार नहीं है। Where all their futures painted with a fog, कि जहां पूरा इनका भविष्य पेंटेड विद फॉग, फॉग से पुता है। फॉग माने होता है धुंध, अंधेरा। A narrow street sealed in with a lead sky, कि इनकी जो नैरो स्ट्रीट है, सकड़ी सकरी जो इनकी गली है, In which a narrow street sealed in, sealed in माने होता है बंद होना, विद अ लेड स्काई, कि लेड स्काई माने होता है शीशे के कांच से इनकी पूरी गली बंद है, अर्थात ये बहुत तंग जगह रहते हैं और ये कहें कि इनका भविष्य जो है वो सकरा भविष्य है, ठीक, उसमें कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है। फार फार फ्रॉम रिवर्स, नदियों से बहुत दूर इनका भविष्य, केप्स से बहुत दूर, अंत अंतरीप से बहुत दूर, एंड स्टार्स ऑफ वर्ड्स, और वायदों से बहुत दूर। स्टार्स ऑफ वर्ड का मतलब है यहाँ वायदे, है ना, वायदों से बहुत दूर है। समझ गए? आगे देखें तो पहला इसका जो क्वेश्चन है वो है why is the future of these children pointed with a fog, कि इन बच्चों का जो फ्यूचर है वो फॉग से, तो यहाँ पॉइंटेड शब्द नहीं है, पेंटेड क्यों है, ढका क्यों है फॉग से। तो मैंने इसका आंसर लिया हुआ है, इसको आन, इसके आंसर को आप कायदे समझिए, सीधा आंसर मैंने लिया हुआ है the future of the children is painted with fog because, क्योंकि दे आर वेरी पुअर, वे बहुत गरीब हैं एंड निगलेक्टेड हैं, they do not have facilities like rich children, और उनके पास धनी बच्चों की तरह फैसिलिटीज़ नहीं है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है what does the expression a narrow street signify. Narrow street का मतलब होता है सक, सकरी गली, ये क्या सिग्निफाई करती है, किस चीज़ की ओर इशारा करती है। तो a narrow street signifies a confined area, एक सीमित एरिया, विच हैज़ लिमिटेड, जिसने लिमिटेड कर दिया है, सीमित कर दिया है, द लाइफ ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों के जीवन को, टू दी स्लम, स्लम तक सीमित कर दिया, यानी गंदी बस्ती तक। अब इसके बाद वो कह रहा है, अगला क्वेश्चन है इसमें, अगला क्वेश्चन है what is the pun in the window as used in the extract. Extract का मतलब होता है सार, कि पन का क्या प्रयोग किया, पन माने होता है श्लेष, यानी कोई ऐसा वर्ड जिसका दो अर्थ रखता है, वो चीज़ बताना है। तो विंडो के इधर दो अर्थ हैं, समझो। तो पहला है आपका विंडो, पहला here window is used for two purpose, दो उद्देश्य के लिए विंडो यूज की गई। पहला the window of the classroom, classroom की विंडो, और दूसरा उसका मतलब है the window of the map, map की विंडो। आगे देखें, अगला जो पैसेज है वो आपका है perhaps the earth can teach us. ये अगला पैसेज आपका दिया है कीपिंग क्वाइट से, जिसके पोएट है पेब्लो नेरूडा। समझ गए, समझिए। तो perhaps the earth can teach us, कि शायद धरती हमें सिखा सके, एज वेन, और तब सिखा सके जब एवरीथिंग सीम्स डेड, जब प्रत्येक चीज मृत प्रतीत होती है, and later proves to be alive, और वही बाद में जीवित सिद्ध हो जाती है। Now I will count up to twelve, अब मैं बारह तक गिनूंगा, एंड यू कीप क्वाइट, आप शांत रहेंगे, एंड आई विल गो, और मैं चला जाऊंगा। तो पहला क्वेश्चन है what can earth teach us, कि धरती हमें क्या सिखा सकती है।
इसका आंसर अपन लोग देते हैं, समझो। तो इसका आंसर है the earth can teach us that there is life under stillness, कि अर्थ हमें सिखा सकती है कि एक शांति में जीवन है, ये धरती हमें सिखा सकती है। अगला क्वेश्चन है इसका, why does the poet count up to twelve? Poet बारह तक काउंट क्यों करता है, क्यों गिनता है? तो इसका आंसर है the poet counts up to twelve to indicate that, ये इंडिकेट करने के लिए, सूचित करने के लिए बारह तक गिनता है, ये, ये बताने के लिए, ये इशारा करने के लिए दैट कि there are twelve hours in a day, कि एक दिन में बारह घंटे होते हैं, and twelve months in a year, और एक ईयर से नहीं यहाँ ईयर है कि एक साल में बारह घंटे होते हैं, बारह महीने होते हैं, है ना। So he takes a start by counting up to twelve, कि वो एक स्टार्ट लेता है बारह तक गिन के, शुरुआत लेता है एक, सो दैट ताकि बी में बी में बी स्टिल, ताकि हम शांत हो सकें एंड काम हो सकें, माने स्थिर हो सकें, स्टिल माने और काम शांत हो सकें, टू इंट्रोस्पेक्ट आवर सेल्फ, ताकि हम अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट कर सकें, अपना आंतरिक निरीक्षण कर सकें, इसलिए वो बारह तक गिनता है। अब इसके बाद क्वेश्चन कह रहा है what identify the poetic device, poetic device का प्रयोग कीजिए यूज्ड इन द लाइंस, जो इन लाइन में प्रयोग किया गया है पोइटिक। अब ये लाइन दी है earth can teach us as been everything, कि अर्थ हमें सिखा सकती है जब प्रत्येक चीज़, तो एज शब्द का यूज आया है तो इसमें प-, सिमली का प्रयोग हुआ है। क्या प्रयोग हुआ है? सिमली। तो इस तरीके से ये video यहाँ पूरा होता है और आशा है आपको ये पूरा video समझ में आया होगा, बहुत अच्छी समझ में आया होगा। तो video को आपको लाइक करना है और शेयर करना है। तो मैं Chetan Pratap from XP classes आपसे विदा लेता हूँ। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय भवानी।